प्यारे बच्चों, अब तक हमने मानव शरीर में होने वाली विभिन्न मूवमेंट्स, गतियों के बारे में जाना। बोन्स, हड्डियों की मूवमेंट, मसल्स, मांसपेशियों की मूवमेंट। हमने ये भी सीखा कि मसल्स, मांसपेशियाँ हड्डी यानी बोन को मूवमेंट करवाने के लिए पेयर में, जोड़े में काम करती हैं। एक कॉन्ट्रैक्ट यानी सिकुड़ती है तो दूसरी रिलैक्स यानी शिथिल होती है। आज हम जानेंगे गेट ऑफ एनिमल्स, जंतुओं की चाल। आइए इसके लिए अलग-अलग प्रकार के जंतुओं से मिलते हैं। ये है earthworm, केंचुआ। The body of an earthworm is made up of many rings joined end to end. केंचुए का शरीर एक सिरे को दूसरे सिरे से सटाकर रखे गए अनेक छल्लों से बना हुआ लगता है। An earthworm has no bones. एक केंचुए के शरीर में हड्डियाँ नहीं होती हैं। It has muscles which help to extend and shorten the body. इसके शरीर में मांसपेशियाँ होती हैं जो इसके शरीर को घटने और बढ़ने में मदद करती है। During movement, the earthworm first extends the front part of the body, keeping the rear portion fixed to the ground. Then it fixes the front end and releases the rear end. चलने के दौरान केंचुआ अपने शरीर के पिछले भाग को भूमि में जकड़े रहता है तथा अगले भाग को फैलाता है। इसके बाद वह अगले भाग से जमीन को पकड़ता है और पिछले भाग को स्वतंत्र छोड़ देता है। It then shortens the body and pulls the rear end forward. This makes it move forward by small distance. फिर यह अपने शरीर को संकुचित करता है और अपने पिछले वाले भाग को आगे की ओर खींचता है। इस तरह यह कुछ दूरी तक आगे बढ़ता है। Repeating such muscle expansions and contractions, the earthworm can move through soil. केंचुआ इस प्रक्रिया को बार-बार दोहराते हुए मिट्टी पर आगे बढ़ता है। The body secretes a slimy substance to help the movement. इसके शरीर में चिकने पदार्थ होते हैं जो इसे चलने में सहायता करते हैं। Students, how does an earthworm fix parts of its body to the ground? बच्चों, केंचुआ अपने शरीर के हिस्से को जमीन पर कैसे टिकाता है? It has a large number of tiny bristles, hair-like structures projecting out.
इसके शरीर में छोटे छोटे अनेक शूक बाल जैसी आकृति होते हैं। The bristles are connected with muscles. ये शूक पेशियों से जुड़े होते हैं। The bristles help to get good grip on the ground. और यही शूक मिट्टी में उसकी पकड़ को मजबूत बनाते हैं। The earthworm eats its way through the soil. केंचुआ अपने रास्ते में आने वाली मिट्टी को खाता है। Its body then throws away the undigested part of the material that it eats. और इसका शरीर अनपचे पदार्थ को बाहर निकाल देता है। This activity of an earthworm makes the soil fertile and more useful for plants. केंचुए द्वारा किया हुआ यही कार्य मिट्टी को उपजाऊ बना देता है, जिससे पौधों को फायदा होता है। आइए अब मिलते हैं snail यानी घोंघे से। ये है snail घोंघा। It has a rounded structure carries on its back. इसकी पीठ पर एक गोल संरचना होती है। This is called the shell. इसे कवच कहते हैं। And it is the outer skeleton of the snail. और यह घोंघे का बाह्य कंकाल है। As it is a skeleton but it is not made up of bones. नाम से तो ये कंकाल है पर इसमें हड्डियां नहीं होती हैं। The shell is a single unit and does not help in moving from place to place. यह कवच एक एकल इकाई से बना होता है और यह घोंघे को चलने में कोई मदद नहीं करता है। It has to be dragged along. यह घोंघे के साथ खिंचता जाता है। A thick structure and the head of the snail may come out of an opening in the shell. कवच का छेद खुलने पर उसमें से एक मोटी सी मांसल संरचना और सिर बाहर आते हैं। The thick structure is its foot. It is made up of strong muscles. ये मोटी संरचना इसका पैर है जो मजबूत पेशियों का बना होता है। The wavy motion of the foot can be seen. पैर की लहरदार गति हमें दिखाई दे रही है। बच्चों, क्या घोंघे की गति केंचुए की गति से तेज होती है या धीमी होती है? Is the movement of a snail slow or fast as compare to an earthworm? ये cockroach है यानी तिलचट्टा।
Students, cockroaches walk and climb as well as fly in the air. तिलचट्टा ज़मीन पर चलता है, दीवार पर चढ़ता है और हवा में उड़ता भी है। They have three pairs of legs. These help in walking. इसके तीन जोड़ी पैर होते हैं जो चलने में इसकी मदद करते हैं। The body is covered with the hard outer skeleton. इसका शरीर कठोर बाह्य कंकाल से ढका होता है। This outer skeleton is made up of different units joined together. और ये बाह्य कंकाल अलग विभिन्न इकाइयों की परस्पर संधियों से बना होता है। And that permits movement. इसके कारण ही इसकी गति संभव होती है। There are two pairs of wings attached to the breast. इसके वक्ष यानी छाती से दो जोड़े पंख भी जुड़े होते हैं। अगले पैर संकरे और पिछले पैर चौड़े और पतले होते हैं। तिलचट्टे में खास पेशियाँ होती हैं। The cockroaches have distinct muscles. Those near the legs move the legs for walking. The breast muscles move the wings when the cockroaches fly. पैर की पेशियाँ इन्हें चलने में मदद करती हैं और वक्ष यानी छाती की पेशियाँ तिलचट्टे के उड़ने के समय उसकी गति देती है। तो बच्चों, आज हमने कुछ जंतुओं की गति जानी। बाकी जंतुओं की गति हम अगले वीडियो में जानेंगे।